इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cipzer Kalonji यानी कि Black Seed का तेल लाभकारी पोषक तत्वों से भरपूर कलौंजी के बीजों से बनाया जाता है। यह एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है और इसमें कई विटामिन और खनिज होते हैं जो शरीर को फायदा पहुंचाते हैं। ये संक्रमण की संभावना को कम करता है और पाचन समस्याओं, त्वचा की समस्याओं, अस्थमा और बांझपन जैसी विभिन्न स्थितियों का प्रभावी ढंग से प्रबंधन करता है। ये जोड़ों का समर्थन करता है और अध पतन को रोकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये बीज रक्त शर्करा के स्तर में तेजी से वृद्धि और भूख, मतली और भ्रम सहित मधुमेह से संबंधित अन्य लक्षणों से बच सकते हैं। दो, कलौंजी के अवयव और यौगिक पाचन, पोषक तत्वों के संश्लेषण और खनिज अवशोषण जैसे महत्वपूर्ण कार्यों को विनियमित करके लीवर को विषाक्त पदार्थों से बचाते हैं। तीन, इसमें महत्वपूर्ण मात्रा में पोषक तत्व शामिल होते हैं जो शरीर के पोषण में मदद करते हैं। चार, इसके शक्तिशाली शरीर प्रभाव हैं और यह मन और शरीर को फिर से जीवंत और पोषण देने के लिए एक जड़ी बूटी है। पाँच, ये फैटी एसिड, खनिज, विटामिन और आवश्यक पोषक तत्वों से समृद्ध है। छह, ये कैप्सूल प्रतिरक्षा, पाचन, संचार, श्वसन और हार्मोनल सिस्टम के स्वस्थ कामकाज में मदद करते हैं। सात, ये कैप्सूल समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं और आपके शरीर को मजबूत करते हैं। आठ, कलौंजी में सक्रिय यौगिक थाइमोक्विनोन अग्न्याशय और शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन को दबाने में मदद करता है। नौ, कलौंजी के सेवन से खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल का स्तर कम होता है, जबकि कलौंजी के बीज के पाउडर का उपयोग एचडीएल या अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। दस, कलौंजी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने और रोगजनकों से लड़ने के लिए ऊर्जा प्रदान करने के लिए फायदेमंद है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।